Hey guys, welcome back to my YouTube channel Monika Style में एक बार फिर से आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने आपको कुछ open hairstyles बनाना बताया है जो कि बहुत ही ब्यूटीफुल है और वेडिंग hairstyle है जो कि आप किसी भी वेडिंग पार्टीज़ वगैरह में या कहीं पे भी आप बना सकते हो। तो फर्स्ट hairstyle में देखिए हमने साइड की मांग निकाली है और इस तरह से आगे के बालों को तिरछे में हमने इस तरह से करके ले ली, जैसा कि आपने वीडियो में देखा। फिर देखिए इस साइड से जो आगे का पार्ट आपको दिख रहा है, इस साइड से हेयर लेना है थोड़ा सा और थोड़ा सा पीछे की साइड भी इससे हेयर लेते जाना है। बट जो आगे की साइड से हेयर लेना है तो बिल्कुल एक सीधी लाइन के हिसाब से लेते जाना है, यानी कि यहाँ पे आपको एक सामने एकदम जो बाल लेना है तो उससे एकदम आपको एक सीधी लाइन बनानी है और वही सीधी लाइन के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे बाल को लेते जाना है थोड़ा थोड़ा सा। तो दोनों साइड से थोड़े थोड़े से बाल लेंगे और एकदम थोड़ा जहाँ थोड़ा पीछे के हिस्से तक चोटी को बाल ले लेके दोनों साइड से बाल थोड़े थोड़े से ऐड करेंगे चोटी बनाते समय और इस तरह से करके गूँथ लेंगे। तो थोड़ा सा एक्स्ट्रा में चोटी को गूँथेंगे, उसके बाद बालों को नहीं लेंगे और उसके बाद देखिए इस तरह से करके बालों को ले लेना है और फिर पूरा हो गया है इस तरह से। और थोड़ा सा एक्स्ट्रा में चोटी को हमने यहाँ पे गूँथ लिया है। गूँथने के वो इसलिए गूँथ लिया है क्योंकि ताकि ऊपर का हेयर खुल ना जाए। फिर देखिए इस तरह से यहाँ पे हमने ऊपर के साइड से पिन को लगाया है ताकि हमारी पिन भी थोड़ी सी अट्रैक्टिव है तो वो दिखाई दे। तो ये गर्ल्स के लिए hairstyle है तो इस तरह की पिन्स लगाना गर्ल्स को बहुत ही पसंद होता है, तो इसलिए इस तरह की देखिए ऊपर से पिन लगाइए। अगर आपके पास नहीं है तो आप इस चोटी को थोड़े से बालों को उठा करके उसके अंदर इंसर्ट करके और उसके बाद पिन लगाएंगे तो आपकी जो पिन होगी वो नहीं दिखाई देगी और आपका hairstyle भी बहुत ही ब्यूटीफुल लगेगा। तो इस तरह से देखिए hairstyle बन के हो गया है रेडी। तो देखिए इस तरह की एक तिरछी लाइन एकदम सीधी सी बन गई है ना, तो बस इसी तरह से आपको एक लाइन क्रिएट करनी है। इस तरह से हेयर को लेना है कि एक लाइन बनती चली जाए। सेकंड hairstyle बनाने के लिए देखिए हमने साइड की मांग निकाली है अगेन, और फिर थोड़े से ऊपर के बालों को देखिए छोड़ते हुए ईयर के थोड़ा सा ऊपर से इस तरह से बालों को ले लेना है और बहुत थोड़े से ही हेयर को लेना है, जिस तरह से कि आप वीडियो में देख रहे हो। इस तरह से हमने बालों को ले लिया है और अगेन इसको थ्री पार्ट में हम डिवाइड करेंगे यहाँ पे, और क्योंकि इसके यहाँ पे हम एक बनाएंगे छोटी सी चोटी। और चोटी बनाते समय क्या करना है, देखिए जो ऊपर के हेयर हमने छोड़ रखे हैं तो उसमें से एकदम आगे की साइड से करके, मतलब आगे कुछ भी हेयर नहीं छोड़ने हैं, जो आगे का फ्रंट का सेशन है वहाँ से हेयर को लेना स्टार्ट करना है और ईजिली चोटी डालनी है। बस ऊपर के साइड से हम जितने बार भी चोटी को गूँथेंगे तो बस देखिए ऊपर के साइड से इस तरह से करके पूरे पूरे बालों को जहाँ तक हमारी चोटी आ रही है इस तरह से करके थोड़े थोड़े बालों को इसमें चोटी में अपनी ऐड करते जाएंगे। बस और कुछ भी नहीं करना है। इसी तरह से छोटे छोटे से बालों का सेशन ऊपर की साइड से लेते जाना है और अपनी चोटी में ऐड करते जाना है, जिस तरह से कि आप वीडियो में देख रहे हो। बहुत ही ईजी है बनाने में और बहुत ही ब्यूटीफुल भी लगती है hairstyle, ये गर्ल्स के लिए है।
तो ये देखिए इस तरह से करके पूरा ऊपर का जो सेशन होता है ना बालों का, टॉप का, तो बस वही वाले हेयर्स को लिया है और पीछे तक देखिए इस तरह से करके पीछे के साइड तक का भी ऊपर का पूरा हिस्सा कवर कर लेना है। तो आधे पीछे के बालों को हम इस चोटी में कर लेते हैं जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हो। और फिर देखिए थोड़ी सी एक्स्ट्रा चोटी गूंथ के यहाँ पे हमने रबर बैंड लगा दिया है जिससे कि बाल एकदम टाइट हो। तो पीछे के साइड देखिए आधे बाल लिए थे और आधे बाल छोड़ रखे हैं, वो इस साइड से हम जब चोटी डालेंगे तो उसमें पीछे के बालों को ऐड कर लेंगे। ये देखिए सेम करना है जैसा अभी हमने उस साइड करा। थोड़े से बालों को ईयर के ऊपर से थोड़े से बालों को लेना है और थ्री पॉइंट में डिवाइड करना है अगेन, और इसकी भी हमको चोटी बनानी है। और जो ऊपर के साइड से हेयर को छोड़ रखा है उस पर से बालों का छोटा छोटा सा सेशन लेते जाना है और अपनी चोटी में ऐड करते जाना है। सेम वही प्रोसीजर करना है जो अभी हमने उस साइड किया था। ये देखिए इस तरह से हमने बालों का सेशन लिया है, चोटी में ऐड कर दिया है और चोटी को यहाँ पे हम गूँथ लेंगे। बस अपनी चोटी को हम यहाँ पे टाइट गूँथेंगे जिससे कि अच्छा सा उसका जो लुक है, फाइनल लुक, वो बहुत ही प्यारा यहाँ पे बन के रेडी हो। तो ये देखिए इस तरह से सेकंड सेशन को भी ले लिया है, अपनी चोटी में ऐड करा है और बस चोटी को इस तरह से करके गूँथ दिया है। ये देखिए इस तरह से करके इतना कंप्लीट हो गया है। और पीछे के साइड जो हमने थोड़े से हेयर को छोड़ दिया था, मतलब आधे डिवाइड उधर किए थे तो आधे जो इस साइड के लिए छोड़े थे, तो उसको भी हम इसी चोटी में अपनी ऐड कर लेंगे। तो इस तरह से हमारे टू पार्ट बन के रेडी हो जाते हैं, एक उस साइड से दूसरा इस साइड से। और फिर चोटी को थोड़ा सा आगे तक गूँथ लेंगे। गूँथने के बाद देखिए क्या करना है, दोनों चोटी को एक साथ कर लेंगे हम इस तरह से करके, कुछ एक साथ इस तरह से करके पकड़ लेंगे। और जो जहाँ से ऊपर के बालों को हमने ऐड किया था वो उनको एक साथ मिलाते हुए यहाँ पे हम पहले वाला रबर बैंड चोटी में लगा था उसको हटा देंगे और एक रबर बैंड करके में दोनों चोटियों को एक साथ करके हम टाइट कर देंगे। तो कुछ इस तरह से देखिए टाइट कर दिया है। अगर यहाँ पे आप थोड़ा सा कुछ और अट्रैक्टिव लगाना चाहते हो तो वो भी आप लगा सकते हो, क्योंकि ये hairstyle बहुत ही अट्रैक्टिव है, बहुत ही ब्यूटीफुल लग रही है। तो इस तरह से देखिए बन के हो गया है रेडी। और पीछे जो रबर बैंड दिखाई दे रहा है यहाँ पे आपको, तो यहाँ पे हम एक लगा देते हैं प्यारी सी पिन, जिससे कि ये हेयर जो रबर का सेशन है वो छुप जाएगा। और आप यहाँ पे रबर बैंड हटा भी सकते हो, मैंने हटाया नहीं है, सिर्फ आपको दिखाने के लिए, एक आइडिया देने के लिए। तो इस तरह से कंप्लीट हो जाता है। और फिर देखिए नेक्स्ट hairstyle बनाने के लिए हमने आगे के बालों का पार्टीशन जो है आगे की साइड निकाल दिया है और पीछे के बालों को देखिए फुली बालों को जो साइड पीछे के टॉप के हेयर होते हैं तो पूरा ईयर से लगा के इस ईयर से उस ईयर तक के बहुत ही कम बालों को हमको इस तरह से टॉप के ले लेना है। तो इस बालों का कम लेना है क्योंकि इसके अंदर हम पफ बनाने वाला जो वो आता है ना, पफ बना जिससे बनता है, तो उसको हम यहाँ पे इंसर्ट करेंगे। तो इसलिए यहाँ पे हमने बहुत ही कम हेयर लिए हैं और सिर्फ इस तरह के इस तरह से लिया है। उसको अंदर इंसर्ट करने के बाद इस तरह से बालों को थोड़ा सा आगे शायद हमने पुश करके यहाँ पे बॉबी पिन लगा करके बालों को एकदम टाइट कर दिया है। तो इस तरह से हमारे बाल एकदम टाइट हो गए हैं। फिर देखिए यहाँ पे आगे की साइड एक मांग टीका लगा दिया है, क्योंकि ये वेडिंग hairstyle है तो मांग टीका के बिना वेडिंग hairstyle तो हो ही नहीं सकती है। तो देखिए इस तरह से फिर आगे के बालों को एक पार्ट का जो एक सेशन है ले लिया है, थ्री पार्ट में डिवाइड करा है और उसके बाद सेम थोड़े थोड़े से बालों का सेशन इस तरह से अपनी चोटी में ऐड करते जाना है पूरा ईयर तक का, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हो। तो इस तरह से देखिए करके हमने पूरे बालों को इस तरह से अपनी चोटी में ऐड कर लिया है और करने के बाद थोड़ी सी एक्स्ट्रा चोटी कर ली है और उसके बाद उसको ऐसे पीछे की साइड ले जाएंगे और जहाँ पे हमने अपना पफ को सिक्योर किया है बस वहीं पे ले जाके अपनी चोटी को भी हम सिक्योर कर देंगे अच्छी तरह से। सेम इसी प्रोसीजर को हमें दूसरे साइड भी अपनाना है। थोड़े से बालों का सेशन लिया है, थ्री पार्ट में डिवाइड किया है और इसकी चोटी बनाएंगे और जो बाल नीचे के साइड छोटे हुए हैं उनमें से बालों का एक एक सेशन लेते जाएंगे छोटा छोटा सा और ऐड करते जाएंगे अपनी चोटी में और इसी तरह से पूरा ईयर तक का पार्ट हमको कवर कर लेना है। ये देखिए इस तरह से करके पूरा इधर का भी पार्ट पूरा कंप्लीट हो गया है और थोड़ी सी एक्स्ट्रा में चोटी को लेंगे और इसको भी सेम हम पीछे की साइड ले जाएंगे जहाँ पे हमने अपने पफ को टक इन किया है, बस वहीं पे ले जा करके इस चोटी को भी हम यहाँ पे एकदम टाइट कर देंगे। तो इस तरह से देखिए ये hairstyle भी हमारा कंप्लीट हो जाता है और आप देख सकते हो कि कितना ब्यूटीफुल hairstyle लग रहा है और कितना इजी भी है ये। ये देखिए इस तरह से आगे से और कितना प्यारा दिखाई दे रहा है। और मांग टीका लगने के बाद तो कोई भी hairstyle हो तो उसका लुक एकदम अलग ही हो जाता है। और वेडिंग hairstyle में विदाउट मांग टीका तो शायद कोई hairstyle नहीं होता होगा। इस तरह से देखिए ये एकदम बन के रेडी हो चुका है और कितना ब्यूटीफुल लग रहा है ये आप देख सकते हो। और सबसे पहली बात कि बनाने में कितना इजी था ये तो आप लोगों ने देखा ही होगा। तो फ्रेंड्स ज़रूर ट्राई कीजिएगा क्योंकि बहुत इजी इजी से hairstyle है। और इसी में नेक्स्ट hairstyle आप इस तरह से बना सकते हो कि पफ को देखिए मैंने उसी तरह से रहने दिया है। जो आगे चोटी वाला पार्ट था उस पार्ट को मैंने इस तरह से इजली खोल दिया है और पूरे बालों को इस तरह से लिया है। अच्छे से कोम करके इस तरह से देखिए पीछे की साइड बालों को ट्विस्ट कर देंगे।
और टाइटली ट्विस्ट करेंगे। ट्विस्ट करके एकदम इजी है। पीछे जिस तरह से हमने अपनी चोटी को टाइट किया था सेम उसी तरह से अपने ट्विस्टेड हेयर को हम पीछे ले जा करके टाइट कर देंगे एकदम पफ के नीचे की साइड। और सेम इसी तरह से हम दूसरे साइड का भी पार्ट को कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से है, पूरा हेयर ले लेंगे, जितना भी आगे का चोटी वाला था पूरा हेयर ले लेंगे, अच्छे से कोम कर लेंगे। बस ध्यान क्या देना है कि इस वाले hairstyle को बनाने के लिए जो आगे के हेयर हम ट्विस्ट कर रहे हैं उसको एकदम जितना हम फेस पे चिपका के रख सकते हैं ये hairstyle उतना ही ब्यूटीफुल लगेगा जितना आगे से ये फेस पे एकदम चिपका हुआ इसका लुक आएगा। तो देखिए इसको भी हमने पीछे की साइड ले जाके टाइट कर दिया है बॉबी पिन लगा करके। तो इस तरह से हमारा hairstyle हो गया है रेडी। थोड़े से बालों को इस तरह से फेस पे निकाल दिया है। तो आप देख सकते हो कि कितना ब्यूटीफुल hairstyle लग रहा है। और एक ही तरह से आप इस तरह के दो hairstyle बना सकते हो किसी भी फंक्शन, शादी, पार्टीज़ के लिए और बहुत ही अट्रैक्टिव hairstyle ये लग रहा है। जब आप फ्रेंड्स बनाओगे तो आपको खुद लगेगा कि कितना इजी फ्रेंड्स, अगर मैं बना सकती हूँ तो आप तो बहुत ही ईजिली बना ही सकते हो। ये देखिए hairstyle इस तरह से आप लहंगे वगैरह पे बनाओगे तो बहुत ही ब्यूटीफुल hairstyle लगेगा। फिर नेक्स्ट hairstyle बनाने के लिए देखिए इस तरह से हमने मांग निकाल ली है और इस तरह से कोम की हेल्प से एकदम सीधी मांग हमने एक और ली है, उसी के अकॉर्डिंग हमने बालों को यहाँ पे ले लिया है। ये देखिए इस तरह से कितना मतलब पतला सेशन लिया है बालों का इस तरह से करके। और ये हमारी पहले से मांग निकली हुई थी साइड की, तो बस उसी के साइड से हमने मांग निकाली है। और देखिए बालों को पूरा नहीं लेना है, इस तरह से पीछे के बालों को बिल्कुल भी नहीं लेना है, सिर्फ बस जितना हमने इतना हेयर जितना आगे का लिया है बस इसी के अकॉर्डिंग हमको पूरे हेयर्स को लेते जाना है। और देखिए इस तरह से हेयर को लेंगे, टाइटली ट्विस्ट करेंगे और जो पीछे के बालों का सेशन एकदम क्लियर करते हुए देखिए नीचे के एकदम क्लियर हेयर रखना है और इसको हम पिन में लगा करके टाइट कर दे रहे हैं। बस इसी तरह से हमको साइड से थोड़े थोड़े से हेयर को लेते जाना है और बस ध्यान उसी बात का रखना है कि जहाँ से हमने हेयर का सेशन बीच में ख़त्म किया था कि मतलब यहाँ से हेयर हाफ कर दिए थे, बस उतना ही हेयर लेना है, उसके आगे का हेयर किसी भी पार्ट पे ऐड नहीं करना है। तो ये देखिए इस तरह से करके बस बालों को लेते जाना है, ट्विस्ट करते जाना है और पीछे के साइड बालों को पिनअप करते जाना है। तो फिलहाल के लिए यहाँ पे अलग-अलग पिन आप लगा सकते हो क्योंकि बनाते समय बनाने में प्रॉब्लम होती है, लेकिन इस तरह से देखिए पूरे बालों को आप अलग-अलग पिन में लगाओ या एक साथ मतलब एक में दो को भी अब ऐड करते जाओ, तो जैसा कि मैंने किया है। तो ये देखिए इस तरह से करके इधर का एक पार्ट जो है तो कंप्लीट हो रहा है मेरा, और ईयर के ऊपर का भी हेयर मैं यहाँ पे ले लूँगी, बिल्कुल भी नहीं छोड़ूंगी क्योंकि ये hairstyle में थोड़ा सा इसी तरह से बना अच्छा लगता है। तो देखिए इस तरह से पूरा कंप्लीट हो गया है। और सेम इसी तरह से हम पीछे के दूसरे साइड के भी बालों को ले लेंगे। देखिए उतना ही बालों को लिया है हमने, पीछे के बालों को एकदम सिंपली छोड़ रखा है और ट्विस्ट करना है, पीछे की साइड ले जा करके पिन अप कर देना है। और सेकंड को भी इसी तरह से किया है, थर्ड को भी सेम इसी तरह से करते जाना है। ये देखिए इस तरह से हमारा लास्ट वाला सेशन भी कंप्लीट होता है। और अब देखिए पीछे के बालों को इस तरह से ट्विस्ट हेयर को पीछे ले जाने के बाद हमने सारी पिनें हटा दी हैं और सबको हमने एक साथ पकड़ लिया है। और फिर बालों को, नीचे के बालों को बहुत अच्छी तरह से एकदम कॉम करके मैनेज कर देना है, जिससे कि उसका लुक बहुत ही ब्यूटीफुल सा दिखाई दे। फिर देखिए पूरे बालों को एक साथ लिया है और अब यहाँ पे आप बॉबी पिन भी लगा के टाइट कर सकते हो और या कोई अट्रैक्टिव सी पिन अगर आपके पास है तो उसको भी आप लगा के यहाँ पे टाइट कर सकते हो। तो फिलहाल मेरे पास इस तरह की एक खूबसूरत सी पिन थी तो मैंने उसको यहाँ पे यूज़ किया है। तो इस तरह का hairstyle बन के हमारा रेडी हुआ है। और देखा आपने ना कितना ईजी था बनाने में। लहंगा साड़ी आप किसी भी ड्रेस पे इसको बना सकते हो, बहुत ही ईजी और बहुत ही ब्यूटीफुल है। लास्ट hairstyle बनाने के लिए देखिए इस तरह से बालों को आगे का टॉप का सेशन लिया है, साइड के बालों को नहीं लेना है और इस तरह से मैंने यहाँ पे रबर बैंड लगा दिया है। इसको आगे साइड कर देंगे और अगेन हम पीछे के साइड का फिर से थोड़े से बालों का सेशन लेंगे और यहाँ पे फिर से हम यहाँ पे एक छोटा वाला रबर बैंड का मैंने यूज़ किया है। तो फिर से यहाँ पे हम छोटा वाला रबर बैंड लगा करके बालों को टाइट कर देंगे, यानी कि सिंपली आपको थोड़े थोड़े से बालों की यहाँ पे पोनी बना लेनी है। एकदम सिंपल शब्दों में यही कह सकते हैं कि यहाँ पे आपको छोटे छोटे से सेशन की थ्री पोनी यहाँ पे आपको बना लेनी है, जिस तरह से कि मैंने यहाँ पे बनाई हुई है। देखिए यहाँ पे इसको भी हमने रबर बैंड में टाइट कर दिया है। इस तरह से हमारी थ्री पोनीज यहाँ पे रेडी हो गई हैं। अब देखिए करना क्या है, जो आगे वाला सेशन है उसको इस तरह से बीच से, ये देखिए इस तरह से बीच से हमने थोड़ा सा होल किया है और चोटी को इसके अंदर से निकाल दिया है। सेम इसी तरह से पीछे वाले को भी करेंगे। ये देखिए इस तरह से करके निकाल दिया है और इसी तरह से हम तीनों पोनीज को कर लेंगे। इस तरह से देखिए हो गया है। अब आगे वाली पोनी के जो हेयर बचे हुए हैं तो करना क्या है कि उनको हमने टू पार्ट में यहाँ पे डिवाइड करा है। डिवाइड करने के बाद इसको हम ट्विस्ट कर देंगे और ट्विस्ट करने के बाद जो सेकंड वाली पोनी है हमारी उसके नीचे से इसको हम इंसर्ट करके निकाल लेंगे और फिर इसी बाल में हम सेकंड वाली पोनी के भी बाल को ऐड कर लेंगे और ट्विस्ट कर देंगे टू पार्ट में करने के बाद। और अगेन इसको हम थर्ड पोनी के नीचे से निकालेंगे और अब थर्ड पोनी के हेयर को भी इसमें हम ऐड कर लेंगे।
और टू पार्ट में डिवाइड करके और फिर आपस में उसको ट्विस्ट कर देंगे। ईजिली है, बिल्कुल कुछ भी इसमें डिफ़िकल्ट नहीं है। देखिए इस तरह से ट्विस्ट किया है और उसके बाद एंड वाले पार्ट से इसको फोल्ड करके यानी कि राउंड राउंड इस तरह से देखिए घुमाते हुए लेकर के आना है। और इस तरह से लाने के बाद इस तरह से मैंने यहाँ पे इसको रख दिया है और उसके बाद यहाँ पे मैंने इसको यू पिन्स लगा करके अच्छी तरह से अपने फ्लावर का जो लुक मेरा बन के रेडी हुआ है उसको अच्छी तरह से मैंने यहाँ पे टाइट कर दिया है। ये देखिए इस तरह से करके हो गया है, पूरा फ्लावर हमारा अच्छी तरह से यहाँ पे रेडी हो चुका है। तो इसका लुक कुछ इस तरह से निकल के आ रहा है, आप देख सकते हो कितना easy hairstyle है। तो I hope friends कि आज का वीडियो आपको पसंद आएगा। अगर आया है तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।